मिग्जो माही से हागोर्यो घुर्णी मिग्जो हागोर्यो घुर्णी मिग्जो मां प्रभाप पोरिवा दोखीन उरिस्सा अंधर प्रदेख तामिल नादू पुदू सेरी चेननाइट अर्प्रभाप पोरिषे बड़्तमा थार प्रभाल व्रिस्तिपात होई से थाय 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 तामिल नादू बड़ोखून होई से ताट जी खोमो नीमनो पोकुली ओंसला से, तार प्राइटि मेठे उधार करी खोकोले, उधार काइज्जोखेग कोर से, ताट बहु हँखण लुकोग, एतियाले के जोडी स्वाजा आताय के खों थाय मिलाए, एतियाले के प्राइए 8000 उपर अट, नीमनो पोकुली ओंसला behavior फालावा नाइट को martinอยट था नो प्रकेवी जा में सटनवें जातीर था सब्सक्रात सब्सक्राइल नीर फ्रकेवी । ट्हेंने भरने तिमेने पर्क्रिय को बेना बहुषे और बर्टमान एठ चेंदे भरभाल बरोखुन प्रोब बरोखूना फ़लाग बीमान बंदर थू मत्रमान पानी हुमाईज यह हुट्या को था मिमान बातिल कोड़ा हुसे, के बाखनो रेल बातिल कोड़ा हुसे, घंतात अही नबबोई किलोमेटर बेगोट आही से एग घुरनी मिझचो the winds and the wind speed as you can see, I am not even able to hold my umbrella, the wind speed is between 35 and 80 km speed per hour that's the kind of wind speed that we are experiencing since midnight, most of the parts of Chennai, they are completely out of power they've stopped power supply because most of the areas are inundated, airport is also inundated, Meenambakam where the airport is has received 20 cm rainfall as of 6 a.m. today from midnight till 6 a.m. Thank you पर स्थाब बडोखुन होई से होटता होटा कोफ़ोगा नुकरी Heavy rainfall, scattered heavy rainfall with isolated and one not isolated, extremely heavy is possible. Crack is moving north, north-westward and coming parallel and moving to the core and as of now, the current radar which shows the ground bands are approaching in series from the gap, and now it is going to approach the land and mostly winds were north-easterly direction, now slowly they are moving पर लेशस को जाएड़ आता हिए थाय के ला था थाय थे खारकारी दौल हजू हए और तक्रफॉ खीकनव पॉर ने खाजू झाल झाल